सच श्रियकाल जी मैं हां डॉक्टर गगन प्रीत का और ते तुसी सुन रहे हो पंजाबी आयरवेदिक्रस हुई आज असी बहुत ही आम जही बिमारी बारे कल करांगे जड़ी हर कार विच मौझूद है आज दे दौर विच मेडिकल साइंस बहुत जादा तरक्की कर चुकी है तो बहुत सारे ऐसे टेस्ट हन की सानू इनना दे कारणा वारे पता लग जानदा है जो यूरीक इसलीर बड़ी है तो बना दे जान दे आमधिकल साइन देया है असी तातुआं बारे भी गल कर दे हां, जेडियां सतना तातुआं तो साड़ा शरीर बढ़या है, जी दे विचो दो तातुआं जिवें कि अस्ती ते मज्जा, इस साड़ियां हडियां जोड़ा ते हडियां जोड़ा दे विच पाए जान वाला जेडा फ्लूड है, जिसनो पूरा टांचा बढ़या है, जिसने उपर साड़ा शरीर खड़ा है, ता इनन दे विच दुष्टी करके ही सानु ए जेडियां दिखताने ओंदियां ने, मुक तौर ते जेडियां समस्यामा दा सानु सामना करना पेंदा है, उस सब तो पहली गलता है कि सानु एक दर्द ज बहुत ज्यादा प्रिशानी हुदी है, क्योंकि उनना ज्यादा जोड़ा नुँ असी कुमा आफिरा नहीं सक्दे, मूव नहीं कार सक्दे, वो एस्तरा लगदे है, जिमें जड़ हो गए हून, ते कई जगा ते सानु एथे सोजिश भी मिल दी है, जिसने माल तकलीफ होर बहुत सारे लोग सानु एस्तरा केंदे भी मिल दे हन कि उनना पूरे शरीर विच्छी जगडन ते जकडाहट जी में सूस हुन दी है, ते उनननो कोई भी कमकार करना बहुत ज्यादा ओखा लगदा है, सुस्ती ते आलस भी ओंदा है, कई मेरीज इस्तरा दी शिकायत कर दे हन कि उनननों इकदम अपना शरीर जड़ा है, बहुत ज्यादा जकड़या में सूस हुन दा है, पर जदो चल दे फिर दे हन अदे पॉने कंटे बार उनननों थीक लगना शुरू हो जालदा है, शरीर विच किसे भी हिस्सेच दर्द है, चाहे उन पैरां दे विच है, पैरा अपनों जोड़ा दे दर्द तों मुक्थ कर सकते हुँ, असी सबतों पहला अपने खून दी सफाइ करनी है, क्योकि जड़ा खून है, वो साधे पूरे शरीर दे विच को मुदा है, यह जिनना जादा साफ हुन दा है, उनना ही साधा शरीर तंद्रोस्त होंदा है, साफ उचिज आई खाणे दी गल कर देया कुछ इस बाझा भुन ला रावा दुद टीज्अ आ हुएवा fine भी बनाई हैं जेड़ी के जोड़ा दी मजबूतिली बहुत चंगी है इस ते विच कैलशियुम, आयरण, पुटाशियुम, मेगनीशियुम, प्रोटीन, सब कुछ बहुत वदिया मात्रा विच मिलदा है इपर लावा ज़े नहले मिल ऑर ज़ी सालुए जवे तो इलावा कोदरा हो गया, कंगनी हो गई, राज़गीरा हो गया, स्वाख मोगये, सामक मिल ज़े होने ने एक कई तरह दे मिलेट सानु जडे ने मिल जान दे हन इना दी वर्तों करन नाल भी वाद्दू जड़ा आम है या कफ है या जड़ा ज्यादा पार है ओ असी कट कर सकते हां जिस दे नाल सानु जोड़ा दे दर्द विच काफी अराम मिल सकता है कुछ लोग अजेहे वी हन दे हन चेड़े शरीर विच बहुत जड़ा दा दर्द है तक जदो शरीर विच तुसी बहुत जड़ा दा दर्द होता एदा मतलब तो हाड़े जोड़ा दे दर्द दा कारण ज्यादा कमजोरी है एथे तो हानु जड़ा पोशन वाला खाना खाना जादा के ओतेल दी वर्तों करनी चाहिए धी है। जड़ी मात्रा है रोटी दी अपने आप काट जान दी है ति जदो असी काट खाना खान दे हां ता शरीर अपने आप हलका हुंदा है खूण भी साफ हुंदा है साथे डाइजस्टिफ सिस्टम नू अराम मिलता है बहुत सारे लोग एस तरह देहन जिननन वे लगदा है कि अस पेस्ट करके फिर रोटी नू अंदर लेके जाओ इस तरह जे तुसी वीक मिनट अपना खाना खतम करनते लगाउंदे हो तामी तो हाड़े शरीर दा जड़ा पार है वो बिना मेनत किते हलका हो सकता है ति तो हानू जोड़ा दे दर्द तो अराम मिल सकता है एस ते नाल एक लगातार खाऊंगे तो जोड़ा दर्द ते पथ्री या होर किसे वी तरह जेड़ी समस्या है वो पैदा हो सकती है फिर असी डाला नूं एककोदम बंद कर दिन दे हां जड़ो सीड़ा बिलकुल ही खानिया बंद कर दे दे हां तो इस शरीर विच प्रोटीन दी कमी हो कहाली है जीरिषाधित हंदित विलुज है क्का कि के ऊछंगर करदे क्शल है। दूसरा है कि इनना नू देन वेले ही खाओ, चाहे स्वेर दे नाश्ते विच लेलो, चाहे लंच टाइम जड़ा है, दुपैर दाखाना है, उस विच असी ले सकते हाँ, रात दे पोजन विच दाला, छोले, राजमा, पनीर, इनना दी वर्तों सानू नहीं करनी चाहिए दे, जी असे लगातार ए वर्तों करने हा, तब एक दिन अजिहा ओंदा है कि सानू ये छड़निया पैने हाँ, सानू ये छड़निया ना पैन, इनननू सही तरीके वर्तों, अगली गल असी सबजिया बारे करांगे, सबजिया नो भी जो तुसी सही तरीके ना लेन दे हो, ता इ करके खा सकते हूं कच्ची सब्जी या कच्ची सलाथ बिल्कुल नहीं खानी चाहिए दी क्योंकि इस देनाल वात दोश्वोर ज्यादा वाच सगता है ते जोड़ां दे दर्द विच ए तकलीफ दे सकता है जदों या सिप कौन दे हां ताई आम जी गल है इकता आग करके हवा जेडी है और शांत हो गई ठीके जड़ा कच्चा पन है और अगनी नहीं शांत कर देता दूसरा है जदो वी कोई चीजा सी कुक कर दे हां तोड़े बहुत मसाले जरूर पॉन देहां जीरा पादन देहां या सैंदा नमक वी पा रहे हां थोड़ी बहुत काली मिर्च जंद जान दिया हां गर्मियां देले जेडे मसाले असी वर्तों कर सकते हां उनना देविच है हरी इलाइची सौफ जीरा तनिया तेजपत्ता लॉंग ते जे किते सानू अधरक दी लोड़ पैंदी है वर्तों करन दी या फिर जिनननों बहुत ज्यादा दर्द रेंदा है ते उन जित्ते वी लोड़ होवे उत्ते असी सुन्द दी वर्तों करांगे जोड़ां दे दर्द विच जिनना ज्यादा सी अपने पाचन ते त्यान देवांगे उनना जल्दी सानू अराम आएगा क्योंकि जदो साथा पाचन ठीक नहीं हो रहा ता जेडे टॉक्सिन साथे खून जा रहे हन ओ खून दे राहीं जेडे जेडे जोड़ां दे विच जाके जमा हो रहे हन उत्ते सानू दर्द ते सोज पैदा होएगी जे ओ बहुत ज्यादा बात जान दे हन ता ए दर्द ते सोज पूरे शरीरच भी पैदा हो सकती है एथो तक कईया नू पूरा दिन बुख ज्यादा ठंडे हन जिवे की खीरा भी एक तरा दा फाल भी है ते सलाद दे तो और ते असे इसनों सब्जीच भी वर्त दे हां ता ए भी ठंडा होंदा है इन्ना दी वर्तों सानू थोड़ा जा सोच समझ की करनी चाही दी है बाकि कोई वे फाल जदो तो अनू लगदा है क जीरा पावडर या काली मिर्च पाके ही खाओ ता ए पचन विच भी असान हो जांदा है ते दर्द नू कदी भी नहीं वदाओंदा ते इन्ना दा समा स्वेर दा ही है पाव के असी दो तिन वजे तो पहला पहला तुप रेंदे रेंदे जडे ने फल खा लेने ने ते फला पुखे पेठी खाना है इस तरह नहीं करना कि असी हुने रोटी खा दी सीत नाल दी नाल तुरंत फल ले लेना है या फिर फल खांदे असार ही असी रोटी खा लेगे पोजन पकॉन दिले सानु जडी चीज है ओ तेल भी बहुत जरूरी चाहिदा हुंदा है ता वात ना व को सबने हैं सबतों ज्याला जड़ यदा तेल असी वर्ट्वट दे हां आम तौरते वह सरों दा तेल जड़ा कि नूं आम मिल दा है इस तो इलावा जे विर हानू कच्छी कानी बिदा मुंफली दा तेल घुगया नारियल दा तेल हो गया सूरज मुखी दा तेल हो गया एवाड़ जानदा है ता इनना दी वर्तों कीती जा सकती है कई वार किसे पोजन देविच असी सिरफ उन्हों हलका जाही मतलब सेकना हुंदा है असी उन्हों कोई डीप फ्राई सेक लॉन पर जिसरीप करना है उतले सरुंदा तेल ज्याधा चंग जड़ी खिखिख कया प्विलकुल भी नई है उप चाहे उबाला के त्यारि करो पर अंदेल चंबधों चाहिए घृत हमने लुब first लीगाइब है ओईलिंग करदा है बोड़ी दी यह बहुत जरूरी है असी शाड़ा शरीर भी पौदे दी तरह ही है जैसी इसनों पूरा सुका देंगे ता एह टुटी जाएगा बुझ जेगा मर जाएगा इसनों तरो ताजा रखन दे लेई तेल के ओधी जरूरत है पर वो चंगा होना करकी देंगे जिननों कोई की जोड़ा दर्द देविचे दाइन दी वर तो बहुत ही ज़ादा लाब-दाएक नहीं है क्योंकि नहीं कफ नुवद श्रीफ नई है ते सोचिश नूँ वदा सकती है एस करके तुसी जड़ी मखन निकली होई लसी हुंदी है एस नूँ भी कदी-कदाई वर्च सकते हो क्योंकि ये कफ़नू ता नहीं वदाउंदी पर ठंडी हुंदी है एस दा ठंडापन खतम करन लई हमेशा लसी नूँ तड़का लगा दियो जिसतरा की तेल दे विच थोड़ा जा राई, जीरा पाके या थोड़ी जी सुन्ड दी एक चुटकी पाके ओ तड़का असी लसी नूँ लगाके उस तरह दी लसी जे लेंदे हा ता ओहो कफदा भी शमन कर दी है, ते नाल नाल ओधा जड़ा ठंडा पन होंदा है, ओ भी कट चंदा है जिन्ना खाने बारे असी गल कर दे हाँ, एता साड़े पुराने खाने हाँ ते साड़े कोल हमेशा ही मौजूद सी पर असी फिर भी इनने बिमार क्यों होने शुरू हो गए, ओस दा कारण एही है कि अज असी अपना खाना बनाओन दे ले, आप मेनत बिल्कुल भी नहीं कर दे ते साड़ा जिन्ना भी खाना है, ओ सारा प्रोसेस्ट बढया बनाया होंदा है असी पैकेट दा आटा लेलन दे हाँ, जिस दी शक्ती जड़ी है, ओ खतम हो चुकी हुंदी है जिस दे विच फाइबर दी मात्रा बिल्कुल काट हुंदी है असी दलिया खिचडी खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं कर दे क्योंकि सानु लगदा है कि ये बिमारा दा खाना है असी फल खान दी बजाए, फला दे जूस पीना ज्यादा पसंद कर दे हाँ मैनू जो मैसूस हुनदा है, ओ ए है कि किसे डॉक्टर नालों मी जे आजदे जमाने विच साड़ी कोई मदद कर सकता है, ता ओ है किसान क्योंकि ओ अन दाता है, सब कुछ आप उगा सकता है पर ओ शायद मजबूर है, इस करके ओ उगांदा नहीं असी ओही पोजन खाके ठीक रह सकते हा, जेडा पोजन साड़े पूर्ख्या तो असी खान दे आ रहे हा, बस असी हुन ओधी मात्रा कटौनी है, सिरफ मात्रा एसकार के कटौनी है, क्योंकि असी ओनना जिनना फिजिकल काम नहीं कर दे, जे ओहो एक वेले पांच तो छे जित्तों दे जमपल हो, जो तो हाड़े बुजूर्ग खान दे सी, ओही खाओ, क्योंकि ओचीजां साई सी, असी ओस मिट्टी दे बने होए हा, ओस आनू पच्दिया ने, बस असी ओनना दी मात्रा नहीं बदाणी, तो उनना बौता प्रोसेस्ट करके नहीं खाना, एथो त देश ने, ठंडे देशां दा पोजन जेडा है, ओपारत वाला कई वरसानू सेट नहीं होँदा, असी ओनना दा पुरातन पोजन खावांगे, ता असी बिमारियां तो दूर रह सकते हा, क्योंकि ओनना दा पुरातन पोजन उनना दी जलवायू ते वातावरन दे हिसाब न उसनों पोजन खरीतो, ताकि होर किसान भी मोटिवेट होन, उनना नू लगगे कि ए चीज़ां विकदियां हन, इनना दा मुल मिल सकदा है, ती सानू चंगा पोजन, चंगा अनाज, चंगा दुद के ओजड़ा है, ओउ उपलब्ध हो सके, असी पोजन बारे गल किती, एस थोड़ी मात्रा विच लेंदे हा, इस नाल हुंदा की है, साड़ा शिरीर विच हल्का पनाउंदा है, साड़ा खून ते साड़ियां अंतड़ियां हन, साफ हुंदियां हन, ती सी हर तरह दी चीज़ ले रहे हा, क्यो तेल, अनाज, सबजियां, फल, ती कुछ नट्स भी ल शामिल सब कुछ करो, थोड़ी-थोड़ी मात्रा दे विच करो, समय अनुसार लो, ते आन रखो कि केडियां चीज़ां सी देन वेले ले सक दे हा, ते किस चीज़ दा सेवन असी रात नू करना है, बौता प्रेज रात दा है, रात दा पोजन हलका होना चाहिता है, ते साथ रात वजे तक सानू ले लेना चाहिता है, रात दे पोजन विच किसे भी तरह दी ठंडी चीज़ जेड़ी है, और नहीं लेनी, जिवेकी लसी हो गई, दई हो गई, जूस हो गया, कोल्ड रिंक हो गया, इस तरह दिया चीज़ां सानू रात वेले सेवन नहीं करनिया चाहि क्योंकि जिथे जोड हिल नहीं रहे, या उथे सोजिश है, उथे असी ब्लड सर्कूलेशन जड़ी है, वदाउनी है, खून दा दौरा वदाउन दे लई, सानू मालिश करनी पाएगी, सेख करना पाएगा, ते वर्जिश करनी पाएगी, एस दे ना ले भी होएगा, कि जि जान दे विच है, ओ टिली हुन दी है, बार निकल दी है, ते जोड साफ सुत्रे हो जान दे हैं, कई केसे दे विच एस तरह हुंदा है, कि लोग ज्यादा न्यूट्रिश पोजन नहीं ले रहे हुंदे, उमर भी हो जान दी है, वर्जिश ज्यादा कर दे हैं, तो उत्थे जोडा नूँ हलका हलका असी बैठे बैठे भी हिला सक्दे हैं, बेशक असी पोजन किता हुया है, असी वेले बैठे हां, फिर वे असी अपने पैरा नूँ थोड़ा थोड़ा हिला सक्दे हां, गोड्या नूँ थोड़ा थोड़ा हिला सक्दे हां, बामा नूँ हलका हलका पिंडे एक्सराइस नहीं करनी उस तो पहला तुसी कोसे तेल दी मालिश करनी है जे तुसी आयुर्वेदिक स्टोर तो तेल लेना चौंदे हो ता जे तो हानु दर्द ज्यादा है ता नरायन तेल या महा नरायन तेल जेड़े हन बहुत ही वदिया हन दर्द देले ती जे तो सेख के उस दी मालिश कर सकते हो मालिश करन तो बाद सेख करना बहुत जरूरी है सेख करन देली तुसी गरम पानी दी बाल्टी पारके रख सकते हो उस दे विच तौलिया पाके उसनु चंगी तरह निचोड़के उस दे उस दा सेख किता जा सकता है ते जे सोजिश है पाफ दे सकते हैं जड़ा कि गंदगी तो टिल्ली हुंदी है गर्मैश इथे वद्दी है जोड़ां ते सर्कुलेशन जड़ी है खून दा दौरा है जड़ा की गंदगी साफ करन दे विच मदद करता है तो जोड जड़ेने वह अपने आफ जड़ेने और वह सौफ्ट हो जा बहुत ज्यादा तुसी वर्जिश या एक्सरसाइज नहीं कर सकते ता सैर करनी लाजमी है सैर जरूर करो जिनना कभी कर सकते हो तेज या हॉली अपनी स्पीड ते अपनी समरत्था देनुसार करना है अपने श्रीर नू बहुत ज्यादा कश्ट दे के नहीं करना इस तो जवा रासना अधिकाड़ा या महा रासना अधिकाड़ा एजड़ी काड़े हन ए बहुत ज्यादा वधिया कम कर दे हन जोड़ा दे दर्ध दे उपर एस ता जड़ा सुपका काड़ा वी तहानू आयरुवेदिक स्टोर तो मिल जानदा है ते इसनू जदो असी एक ग्लास पानी दे विच पाके उबालना है ता अधा रहन तक असी इसनो उबालांगे तसा ड़काड़ा त्यार हो जानदा है इसनो अधा कंटा पहला या पोजन तो अधा कंटा बाद लिया जा सकता है जोड़ा दी दर्ध दी सब्तों मुफ्त दवा है तो स्वेर दी ती मिंट दी प्लाजमी है जिनना दी जोड़ा दी दर्ध है क्योंकि विटामिन दी दी जड़ी कमी है ओ भी सब तो वड़ा कारण है अज दे समय मिच जे विटामिन दी कट हो जानदा है ता उस ती नाल भी असी केल्शिम मेगनीशिम जेड़ा है इनना चीज़ा नू अपने खून जो अपने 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 अंदर संकल्प कर दे हो मैं बिमारी तो मुक्त होना है ते हार पक्खों अपने शरीर्दी केर करने शुरू कर दे हो ता इन लाजमी है जड़ी बिमारी है ओ जरूर चली जाएगी उमीद कर दी हां कि आज ता विशा तो हनू पसंद आया होएगा मैं फिर मिलांगी किसे होर नवे विशे दिनाल तद तक लेई सक्ष्रियकाल